जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे अपने YouTube channel study with Shubham में। तो आज मैं आप लोगों को D Pharma के मॉडल पेपर प्रोवाइड कराने वाला हूं, जो कि आप लोगों को फ्री मिलने वाले हैं। तो आप लोगों को मॉडल पेपर जो है वो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकेंड यानी D Pharma के जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उन लोगों को मॉडल पेपर फ्री मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यह दिखाऊंगा कि मॉडल पेपर में आप लोगों को किस तरह के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टेट यानी अन्य स्टेट में यूपीबीटी के अलावा जो भी अन्य स्टेट हैं उनमें आप लोगों को तरह तरह के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, जैसे मैचिंग वर्ड्स और फिल इन the blanks, इस तरह के उसमें क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग आप लोगों को बताएंगे कि आप लोगों का जो मॉडल पेपर है किस तरह का जो है एग्ज़ाम में आने वाला है, यानी जो एग्ज़ाम होगा उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो उसके बारे में मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। अगर मॉडल पेपर फ्री चाहिए तो आप लोगों को एक कोड मिलेगा, कोड आप लोगों को व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आप लोगों को कोड जो है वो स्क्रीन पर दिखेगा और नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से नंबर लेके आप व्हाट्सएप पर कोड भेज दीजिएगा। मैं आप लोगों को जो फोर मॉडल पेपर हैं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकंड के, मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। तो यहाँ पर मैंने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का जो मॉडल पेपर है उसे ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो पहला क्वेश्चन है वो देखने को मिल जाता है, attempt any eight of the following, यानी आप लोगों को एट क्वेश्चन करने हैं, जो कि कितने मार्क्स के हैं, सोलह, यानी आप लोगों का एक क्वेश्चन जो है वो टू मार्क्स का यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, give structure and method of numbering, इनमें से भी आप लोगों को टू ही क्वेश्चन करने हैं। इस तरह के आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग काउंट कर लेते हैं कि कितने क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। जी एच आई जे के एल, यानी आप लोगों को जो क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोगों को जो टोटल क्वेश्चन इसमें से करने हैं एट क्वेश्चन दिए गए हैं आप लोगों को टेन, यानी आप लोगों को दो क्वेश्चन छोड़कर ही करना है, दो क्वेश्चन नहीं करना है आप लोगों को, और सिर्फ एट ही क्वेश्चन इसमें से करना है, जो कि यहाँ पर सोलह नंबर के दिए हुए। एक क्वेश्चन आप लोगों को सोलह सॉरी दो नंबर का मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पर कौन सा दिया गया है। तो यहाँ पर अगले क्वेश्चन जो है इस तरह के कुछ दिए गए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं attempt any four of the following, यहाँ पर आप लोगों को सारे क्वेश्चन दिखा देता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि one two three four five six, six question दिए गए हैं और आप लोगों को सिर्फ चार ही क्वेश्चन अटेंड करने हैं, जी, जो कि एक क्वेश्चन आप लोगों का कितने नंबर का है, तीन नंबर का हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों के जो क्वेश्चन है आप देख सकते हैं और इन्हें पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जैसा दूसरा प्रश्न दिया गया है, name one drug used for, यहाँ पर एक ड्रग का नाम लिखना है जो कि उसके यूजेज के बारे में बताना है। तो यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाता है क्वेश्चन नंबर टू में। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन किस तरह से हैं। तो यहाँ पर भी आप लोगों को attempt any four of the following, इसमें भी आप लोगों को फोर ही क्वेश्चन अटेंड करने हैं, जो कि यहाँ पर दिए गए टोटल क्वेश्चन सिक्स। सिक्स में से कितने करने हैं, सिर्फ फोर क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन कितने नंबर का, तीन नंबर का। आगे दिखाता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर भी आप लोगों को attempt any four of the following, तो यहाँ पर भी आप लोगों को फोर क्वेश्चन करने हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों का तीन नंबर का हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आप लोगों को छः क्वेश्चन जो है वो प्रोवाइड किए गए, यानी छः क्वेश्चन में से चार करने हैं। और भी आगे दिखा देता हूँ, attempt any four of the following, तो यहाँ पर भी आप लोगों को छः क्वेश्चन दिए गए हैं, इसमें से भी आप लोगों को सिर्फ फोर ही अटेम्प्ट करने हैं। फिर जो कि last question six number, attempt any four, तो यहाँ पर भी आप लोगों को फोर क्वेश्चन करते हैं, सिक्स में से सिर्फ फोर। एक क्वेश्चन कितने का यहाँ पर है, चार का। एक क्वेश्चन यहाँ पर चार नंबर का है। तो ये था आप लोगों का फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का मॉडल पेपर। तो ये जो है मॉडल पेपर कॉलेज की तरफ से प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो अभी अगर अभी तक आप लोगों को नहीं मिले हैं तो आप लोग को एक कोड स्क्रीन पर दिखा होगा, कोड आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए, मैं आप लोगों को सारे मॉडल पेपर प्रोवाइड करा दूंगा। सिर्फ आप लोगों को कोड लिखकर ही भेजना है। तो अगर किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतनी जानकारी, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। अगर हम अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल से नहीं जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching.